Hey guys welcome back to my channel. So आज की वीडियो में हम लोग इस सोफे का कवर बनाना सीखने वाले हैं और ये कवर ऐसा होगा कि इससे ना आपका पूरा ही सोफ़ा बिल्कुल अच्छे से कवर हो जाएगा और अगर कोई पुराना पड़ा हुआ सोफ़ा है तो आप उसको बिल्कुल नए में कन्वर्ट कर सकते हैं केवल और केवल कवर बना करके। बहुत ही आसान और इजी तरीका शेयर करने वाली हूँ और इस तरीके से आपका सोफ़े का जो भी स्टाइल है आप हर स्टाइल के सोफ़े का कवर बना सकते हैं। यूजुअली इस तरीके का कवर आता है तो ये इससे क्या होता है ना, ऊपर और नीचे वाला पार्ट ही केवल कवर हो पाता है, ढक पाता है, साइड के जो ये हाथ रखने वाला स्पेस होता है वो नहीं ढक पाता। तो आज हम ऐसा कवर बनाएंगे कि ये वाला पार्ट भी हमारा बिल्कुल सेफ रहे और हमारा जो कपड़ा है, मेन फैब्रिक जो है सोफ़े का, वो बिल्कुल सुरक्षित रहे और जब हम इसे कभी टाइम टू टाइम निकालें ओकेजन्स पर तो ये एकदम नया और एकदम दमकता हुआ सा नज़र आए। सो, चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। इसको बनाने के लिए मैंने तकरीबन 10 मीटर का वेलवेट का कपड़ा लिया है, बट मुझे लगता है ना कि 10 मीटर से कम में ही हो जाएगा हमारा काम, क्योंकि इसकी अर्ज बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी होती है। तो सबसे पहले हमें सोफे की लंबाई और चौड़ाई के नाप लगाने हैं और इसमें हम सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसको हम दो पार्ट्स में बनाएंगे। तो पहला जो पार्ट होगा वो हमारा यहाँ से नीचे तक स्टार्ट होगा और जो दूसरा पार्ट होगा वो यहाँ से यहाँ तक स्टार्ट होगा। तो आप इंची टेप ले लीजिए और सबसे पहले हम इसका ये नीचे वाला पार्ट नापेंगे। तो यहाँ से आपको इंची टेप इस तरीके से रखना है, बिल्कुल यहाँ पर मिलाते हुए, और देखिए नीचे तक घुमाना है आपको। जहाँ तक आपकी सोफे की लंबाई आ रही है वहाँ तक आपको इसे नापना है। तो ये हमारा करीब देखिए 38 इंच आ रहा है। अब इसमें आपको 2 इंच और प्लस करना है सिलाई के मार्जिन के लिए, बट यहाँ पर मैं 3 इंच प्लस करूँगी क्योंकि नीचे से हम इसको मोड़ेंगे भी यहाँ पर से। तो यहाँ पर मैं 41 इंच रखूँगी ये वाली लंबाई हमारी। अब इसकी हमें यहाँ पर चौड़ाई भी नापनी है, तो पहले नीचे वाले पार्ट की ही चौड़ाई नापेंगे इस तरीके से। चौड़ाई आ रही है हमारे यहाँ पर करीब 42 इंच, यानी कि 42 इंच। इसमें हमें केवल 2 इंच ही ऐड करना है, तो ये हमारा आएगा 44 इंच। चौड़ाई हो गई हमारी करीब 44 इंच और लंबाई हमें रखनी है 41 इंच। यहाँ पर जो कपड़े की कटिंग करेंगे वो हम एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ ऐसे ही कटिंग करेंगे। अब ऊपर वाला पार्ट मैं आपको बता दूं कैसे करना है। ऊपर वाले पार्ट को भी हम नीचे से इस तरीके से इंची टेप रखेंगे और ऐसे आपको घुमाते हुए नापना है। यहाँ पर आपको कितना पीछे तक इसको ले जाना है मैं आपको बता रही हूँ, ये देखिए इतना।
ये पूरा यहाँ तक, जिससे कि हमारा जो जोड़ रहे वो नज़र ना आए। तो यहाँ पर करीब हमारा आएगा ये चौबीस इंच। तो चौबीस इंच में हमें दो इंच और प्लस करना होगा, यानी कि ये हमारी आएगी छब्बीस इंच। सबसे मेन चीज़ अब यहाँ पर आपको इसकी चौड़ाई नापनी है। तो चौड़ाई हमें यहाँ पर देखिए इस वाले पार्ट से नापेंगे। ये जो ये है इतना एक्स्ट्रा रखना है आपको यहाँ पर, यहाँ से इंची टेप रखेंगे बिल्कुल किनारे से। अच्छा, यहाँ पर हमें इतना एक्स्ट्रा रखना है, जबकि नीचे वाले पार्ट की तरफ हमें यहीं से नापना है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपका जो भी सोफ़ा है उसको जो भी अगर एक्स्ट्रा आ रहा है तो एक्स्ट्रा रख करके ही नापेंगे। कई कई लोग यहीं से इसको बिल्कुल सीधा कर देते हैं, तो ये हमारा गलत आ जाता है और ये इतना पार्ट हमारा खुला रह जाता है, तो वो पूरा सोफे का कवर ख़राब हो जाता है। अब यहाँ से हमने इसको मिला लिया इंची टेप को, बिल्कुल इंची टेप को आप खींच करके इस वाली साइड की तरफ आ जाइए। तो ये हमारा जो इंची टेप होता है वो सिक्सटी इंच होता है। इसमें हम एक इंच और प्लस करेंगे क्योंकि अभी ये हमारा इंची टेप छोटा पड़ रहा है। तो अभी हमारा सिक्सटी वन इंच आ जाएगा। इसमें दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो हमारा सिक्सटी थ्री इंच की ये पूरी ही चौड़ाई आएगी। तो ये हो गई हमारी चौड़ाई और लंबाई के नाप। अच्छा, यहाँ पर आपको कपड़ा कटिंग करते वक्त भी एक चीज़ का ध्यान देना है कि यहाँ पर जो हमारा कपड़ा कटिंग होगा वो लंबाई में तो बिल्कुल सीधा कट होगा, बट यहाँ पर हम कुछ तिरछा इसको कट करेंगे जिससे कि हमारा यहाँ से मैच हो जाए और कपड़ा यहाँ पर इकट्ठा ना हो जाए। तो वो भी मैं अभी बिल्कुल अच्छे से आपको दिखाऊंगी कि आपको इसको नापना कै, कटिंग कैसे करना है। तो पहले हम सामने वाले पार्ट्स की कटिंग करेंगे, इसके बाद में हम ये जो हाथ रखने वाला पार्ट है हमारा, इसकी हम बाद में कटिंग करेंगे। नीचे वाले पार्ट के लिए हमने पहले तो ये देखिए निशान लगा लिए हैं, लंबाई और चौड़ाई में अभी ऐसे चौकोर में दिख रहा है और ये बहुत छोटा लग रहा था बट ये बहुत ही बड़ा मतलब कट हुआ था। देखिए इसके निशान लगा करके इसको हम उन्हीं निशानों पर बिल्कुल सीधा कट कर लेंगे। मार्जिन एंड ऑल हमने निशान लगाते टाइम ही नाप लिया था और जो भी हमने नाप लिए थे उन सभी को आप एक कॉपी पर लिख लीजिए जिससे कि बार बार हमें नाप ना लेना पड़े और हम भूल ना जाएं। तो ये देखिए ये वाला पार्ट हमने कट कर लिया। अब ऐसे ही हमें ऊपर वाला पार्ट भी कट कर लेना है। इसको मैंने देखें ऐसे उल्टा करके लंबाई में कट किया था और ये भी हमने बिछा लिया है। अब साइड्स में देखेंगे ना आप तो यहाँ पर इतना ज़्यादा कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है, तो इस कपड़े को हमें काट करके हटाना है और अलग करना है। अब इसका जो नीचे वाला पार्ट है उसको हम देखें लंबाई नापेंगे और ऊपर से कितना छोड़ना है आपको वो भी नाप लेना है। तो पहले आप नीचे से लंबाई नाप लीजिए जिससे कि आपको आसानी हो जाए। तो कपड़े को, कपड़े के ऊपर से नहीं, कपड़े को हटाते हुए आपको नापना है जिससे कि एकदम एग्जैक्ट नाप हमें पता चले। तो जहाँ से ये हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है ना, हम वहीं तक इसको नापेंगे। तो ये करीब हमारा आ रहा है देखिए यहाँ पर सत्रह इंच, इसको एग्जैक्ट आपको रखना है।
सत्रह इंच से एक इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे, सिलाई के मार्जिन में भी जाएगा क्योंकि ऊपर से हमारा तो ये हमारा इस तरीके से आ जाएगा। ऊपर वाले पार्ट को इस तरीके से तिरछा और नीचे से हम बिल्कुल स्ट्रेट काटेंगे। एक बार मैं आपको निशान लगा करके दिखा देती हूँ कि ये कुछ इस तरीके से हमारा कटिंग होगा। आप चाहें तो इसको हल्का तिरछा भी कट कर सकते हैं। देखिए, अंदर की साइड की तरफ नहीं, बाहर की साइड की तरफ तिरछा लगाना है आपको निशान, बट मैं यहाँ पर सीधा कट कर रही हूँ। जो हमारा दूसरा हाथ रखने वाला निशान है ना, ना कपड़ा रहेगा, उसको मैं तिरछा कट करूँगी। अब इसको हम बीच में से ऐसे फोल्ड कर लेंगे क्योंकि दोनों साइड्स हमें बिल्कुल एक बराबर रखने हैं। लंबाई हमने नाप ली है, चौड़ाई हमें नीचे वाले पार्ट के बराबर बिल्कुल रखनी होगी। अब इस वाले पार्ट को भी हम फोल्ड कर लेंगे, इसी के बराबर हमें अपनी चौड़ाई रखनी है और लंबाई हमें कितनी रखनी है वो हमने 18 इंच नाप लिया था। इसको भी बीच में से फोल्ड करेंगे और इसके साथ ही नीचे की साइड पर प्लेस कर देंगे। और जो कटिंग करेंगे हम वो ओपन वाली साइड से करेंगे, खुली वाले जो भाग है हमारा ऊपर वाले कपड़े का वहाँ से करेंगे। तो इसको बिल्कुल फोल्ड वाली साइड से मिला के रख लिया हमने। देखिए नीचे से हमारा इतना कपड़ा कट होगा। अब पहले आप लंबाई के निशान लगा लीजिए इस तरीके से, और ऊपर से हमारा कितना आ रहा था उसको भी इसी तरीके से निशान लगा लेना है। बिल्कुल सीधा करके हमें इसे कटिंग कर लेनी है। तो देखिए ये हमारा कुछ इस तरीके से कट हो जाएगा। और इसके ऊपर मैं आपको एक बार इसको देखिए बिछा करके दिखा दे रही हूँ। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से आएगा और जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है वो अंदर की तरफ फिट हो जाएगा। बाकी हमारा थोड़ा थोड़ा सिलाई में भी जाएगा यहाँ पर। अब देखिए हमने ऊपर और नीचे दोनों पार्ट्स कट कर लिए हैं। अब इसे हमें सिलाई लगानी है। तो इन दोनों पार्ट को इस तरीके से बराबर करके रखेंगे और यहाँ से बिल्कुल सीधी सिलाई लगा करके इन दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लेंगे। देखिए इस वाले पार्ट को हमने बीच में से सिलाई लगा करके इस तरीके से जॉइन कर दिया है और ये बिछाने के बाद कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। अब हम ये अपने हाथ रखने वाले यानी कि साइड्स वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। तो पहले आप इसकी लंबाई के नाप ले लीजिए, उसके बाद में हम इसकी चौड़ाई के नाप लेंगे। तो यहाँ पर ये हमारा करीब 28 इंच आ रहा है, इसमें से हम 2 इंच एक्स्ट्रा करेंगे तो हमारे पास ये 30 इंच आएगा। तो यहाँ पर आपको जो लंबाई रखनी है उसकी वो 30 इंच रखेंगे। ये नापने के बाद अब हम इसकी चौड़ाई नापेंगे। तो चौड़ाई देखें, यहाँ से आपको इंची टेप रखना है और पूरा नीचे तक घुमाते हुए इस तरीके से ले जाना है पूरा नीचे तक। देखिए इंची टेप आपका पूरा वहाँ से इस तरीके से नीचे तक घूमेगा और यहाँ पर ये करीब हमारा आएगा 49 इंच, तो इसमें हम दो इंच प्लस करेंगे लूजिंग, तो ये हमारा 51 इंच आएगा। तो इसी को नाप में रखते हुए हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो ये मैंने उस साइड से कपड़े की कटिंग कर ली है, अभी इस साइड से ये हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अभी हमारा इतना ज़्यादा एक्स्ट्रा आ रहा है तो इसको हम पहले नाप लेंगे कि ये हमारा आ भी रहा है कि नहीं आ रहा, तो इसको एग्जैक्ट रखते हुए हम कटिंग कर लेंगे। ये कटिंग करने के बाद हम ये साइड्स वाले पार्ट की भी कटिंग करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ से हम इसको हल्का सा तिरछा कट करेंगे। तो यहाँ से मैंने देखें ऐसे ये थोड़ा सा तिरछा कर दिया है कपड़ा, बट यहाँ पर इतना ज़्यादा नहीं, थोड़ा कम ही तिरछा रखेंगे। तो ये देखें इतना आपको यहाँ पर तिरछा इसको रखना है। अब इस पार्ट को जहाँ से हमने कट लगाया था ना, केवल वहीं तक ही आपको इसे कट करना है, पूरा ऊपर तक नहीं। तो एक निशान लगा करके यहाँ पर एक कट लगा लीजिए। उसके बाद में इस कपड़े को इस तरीके से पकड़ना है आपको और इसकी कटिंग कर देनी है। थोड़ा तिरछे में ही इसकी कटिंग करेंगे हम, जिससे कि हमारा जब स्टिच करें ना तो ये आसानी से स्टिच हो जाए। और हमने एक कट भी लगा दिया जिससे कि हमें मिडल पार्ट का पता रहे। तो इस पूरे कपड़े की देखिए हमने यहाँ पर कटिंग कर दी है और आगे की साइड से हमने इतना इतना एक्स्ट्रा रखा है कपड़ा, जिससे कि जब हम सिलाई लगाएँ तो ये ईजीली से बिल्कुल अच्छे से अटैच हो जाए और कहीं से भी कपड़ा कम ना पड़े।
अब यहाँ पर हमें देखिए सिलाई लगानी है, तो सिलाई आपको कैसे लगानी है, इस वाले कट से आपको इसे मैच करना है। इस कपड़े को हम ऐसे उल्टा कर लेंगे और यहीं से आपको इसे रखना है। पहले पहले आपको यहाँ पर इस तरीके से सीधी सिलाई लगानी है पूरी नीचे तक। उसके बाद में यहाँ पर से ऐसे घुमा करके हम नीचे इस गद्दी वाले पार्ट से भी इसको ऐसे जोड़ देंगे।
तो I hope कि आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा बहुत समझ लग गई होगी। तो यहाँ पर हम सेंटर से इसको स्टार्ट करेंगे, जो हमने तिरछा कट किया था उसको बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और ध्यान से नीचे वाला पार्ट नीचे की तरफ और ऊपर वाला पार्ट ऊपर की तरफ रखेंगे। तो पहले यहाँ पर बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेंगे, उसके बाद में यहाँ पर इस तरीके से घुमाते हुए हमें दूसरी सिलाई लगानी है। और जो अभी हमने सिलाई लगाई है, जो हमारा मिड वाला पॉइंट था, वहाँ पर एक कट लगा देंगे, जिससे कि जब हम इसे सीधा करें तो ये आसानी से सीधा हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पर हमने ये वाली अभी सिलाई लगा ली है, अभी हमने ये नीचे वाले पार्ट की यहाँ से सिलाई नहीं लगाई है। अब आपको क्या करना है, इस वाले पार्ट को भी इस तरीके से उल्टा कर लेंगे कपड़ा इसके ऊपर और यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे। तो हर बार आपको इसे इसके ऊपर बिछा करके देखना है कि आपका ये कपड़ा ठीक आ रहा है या नहीं आ रहा। तो अब इस वाले पार्ट पे भी हमने देखें सिलाई लगा ली है और अभी ये हमारा जो पूरा है ये कुछ इस तरीके से दिखाई पड़ेगा। तो दोनों साइड्स की तरफ हमने ये कपड़े को अटैच कर दिया है। अब ये जो हमारे सामने वाले पार्ट है ना, ये गोलाई वाला पार्ट, इसकी हमें कटिंग करनी है। तो तो ये कटिंग करना थोड़ा सा टफ है, तो इस पार्ट को आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। देखिए सबसे पहले हमें पैटर्न रेडी करना है, तो मैंने यहाँ पर न्यूज़पेपर ले लिया है, आप किसी भी पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ऊपर इस तरीके से रख लेंगे और ये जो भी आपका मतलब आ, सोफ़े का गोलाई है उसके ऊपर आप इस तरीके से रख कर पेन से पहले आप ड्रॉ कर लीजिए कि आपका ये कैसा आ रहा है, यानी कि आ, क्या इसकी शेप है, उसी में आपको इसे इस तरीके से ड्रॉ करना है। पूरा ऊपर से गोलाई कर लेंगे और नीचे तक जहाँ तक ये हमारा राउंड में है इस तरीके से पूरा ट्रेस करना है आपको सिंपली, और नीचे लंबाई में भी इस तरीके से सीधा कर लेंगे। और न्यूज़पेपर की लंबाई देखिए इतनी ही होती है, इससे थोड़ी सी एक्स्ट्रा लंबाई हम कपड़े के ऊपर रख लेंगे क्योंकि हमें एक्स्ट्रा मार्जिन भी चाहिए होगा। ऊपर से बस हमें यहाँ पर क्या रखना है, गुलाई के लिए निशान लगाने हैं। अब ये हमारे निशान लग गए, तो इसको मैं थोड़ा सा गहरा कर रही हूँ। उसके बाद में इसी पैटर्न को हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो पैटर्न है वो कटिंग होकर के रेडी हो गया है। अगर आपका एक बार में ठीक ना कटिंग हो तो आप दो से तीन बार में इसको कटिंग कीजिए, बिल्कुल एग्जैक्ट आपका ये कटिंग होना चाहिए, तभी हमारा जो ये पैटर्न है वो बिल्कुल ठीक बनेगा। अब देखिए एक साइड का ये हमने कटिंग कर लिया है, वैसे ही हमें दूसरे वाली साइड के लिए भी कट कर लेना है। पर यहाँ पर एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, लेफ़्ट और राइट का। तो उस वाली साइड का जब आप कटिंग करेंगे तो आपको ऐसे घुमा के कटिंग करना है। अभी मैं आपको एग्जैक्ट कटिंग करना बताऊंगी कि आपको इसे कैसे कटिंग करना है, वरना इसमें काफ़ी ज़्यादा गलती हो जाती है और एक ही साइड का हमारा एक बार में कट हो जाता है। अब इसकी लंबाई भी आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर कम है, तो पहले आप लंबाई नाप लीजिए, तभी आप उसके बाद ऊपर का वाला पैटर्न तो हमें मिल गया, लंबाई हमें नीचे से थोड़ी सी बड़ी करनी होगी। तो लंबाई हमारे पास यहाँ पर देखिए करीब आ रही है उनतीस इंच, इसमें भी दो इंच की लूजिंग ऐड करेंगे तो हमारे पास करीब आएगा यहाँ पर इकतीस इंच। तो इसको हमें देखिए नाप लिया है हमने, इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखते हुए अपने कपड़े पर रखेंगे। तो कपड़े को हमें इस तरीके से रखना है, दोनों जो हमारे सीधे साइड्स हैं वो ऊपर की तरफ हैं, दोनों उल्टे साइड्स अंदर की तरफ हैं। तो जो कपड़ा आपको रखना है वो ऐसे करके रखना है जिससे कि हमारे दोनों साइड्स अपोजिट वाले कट हों, जैसे हम बाजू कट करते हैं ना, बिल्कुल वैसे कटिंग हो गई है। लंबाई हमने नाप ली यहाँ पर, उसके बाद में इस तरीके से रखते हुए पैटर्न को इसके ऊपर रखते हुए ऐसे same as it is cutting कर लेंगे। जो राउंड वाला पैटर्न है वहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। साइड से भी हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा रख रहे हैं जिससे कि सिलाई का मार्जिन हमारा यहाँ पर रहे। तो ये हमारे दोनों पैटर्न्स की कटिंग हो गई है दोनों साइड्स के लिए। अब इसको हमें अपने मेन फैब्रिक के साथ जोड़ना है, यानी कि जो हम बना रहे थे अपने और <laughs> कवर उसके साथ। तो पहले मैंने यहाँ पर इसको नाप ऐसे करके देख लिया है कि लंबाई हमारी बिल्कुल ठीक आ रही है नहीं। तो ऊपर से जो गुलाई वाला पार्ट है ना वो ऐसे हमारा स्टिच होगा और नीचे वाले पार्ट से ही कुछ इस तरीके से स्टिच होगा। तो इसको सिलाई करना भी आप ज़रा ध्यान से देखिएगा कि हम इसे कैसे स्टिच कर रहे हैं। तो पहले हम इसको नीचे से ही स्टार्ट करेंगे, चाहे तो आप इसको सेंटर से भी स्टार्ट कर सकते हैं गुलाई वाले पार्ट से, बट मैं यहाँ पर इसको नीचे से एक साइड से स्टार्ट कर रही हूँ। उसके बाद में नीचे से बिल्कुल मिलाते हुए दोनों सीधे साइड देखिए हमारे अंदर की तरफ हैं, इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है। अब ये हमारा देखिए मिड वाला पार्ट आ गया यहाँ पर, यहाँ से आपको सुई अंदर की तरफ घुमानी रखनी है। उसके बाद में कपड़ा और सुई इस तरीके से आपकी चलेगी, दोनों आपको देखें घुमाते हुए पूरा इस तरीके से सिलाई लगाना है। एक कपड़ा हमारा गोलाई में है और एक कपड़ा हमारा सीधा है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। गोलाई वाले पार्ट की तरफ सिलाई लगाने के बाद हल्का हल्का सा कट कर देंगे, जिससे कि अच्छे से ना ये सेट हो जाए। अब पूरा गोलाई लगाने, गोलाई वाली stitching हो गई है, नीचे हमारी स्ट्रेट stitching स्टार्ट हो गई है। तो सीधी सिलाई इस तरीके से पूरा नीचे तक लगा लेंगे और ये हमारा कुछ ऐसे सिलाई लगकर तैयार होगा। नीचे से अगर आपका एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा है तो उसको हम बाद में कट करके हटा देंगे पूरा रेडी होने के बाद। अब यहाँ पर छोटे-छोटे कट्स भी लगा दिए हमने, तो ये इस तरीके से हमारा आएगा। आ, दोनों साइड्स पर देखिए मैंने यहाँ पर इसको सिलाई लगा लिया है और ये कुछ इस तरीके से आएगा। बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था ये पूरा लगने के बाद। सामने से ही हमारा देखिए पूरा स्टिच हो गया। अब हमें इसकी बैक वाली साइड भी बनानी है। तो बैक वाली साइड तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसमें केवल सीधा कपड़ा आपको लगाना है पूरा नीचे तक। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल सीधा कपड़ा कटिंग कर लिया है, इसकी लंबाई बिल्कुल ध्यान में रखते हुए और चौड़ाई। तो जहाँ तक आपका कपड़ा गोलाई में आ रहा है बिल्कुल वहीं तक ही रखना है हमें इसे। यहाँ पे देखिए जो हमारे किनारे वाले पार्ट हैं, कोने इसके लटक रहे हैं, तो इसको हमें थोड़ा सा कट करके अलग करना है, यानी कि थोड़ा थोड़ा सा ना गुलाई देना है यहाँ पर। तो यहाँ पे मैं यहीं पर ही आपको दिखा देती हूँ कि इस तरीके से आपको थोड़ा सा यहाँ पर गुलाई देना है, जिससे कि हम जब कपड़ा सिलाई लगाएं तो ये कोने से लटके ना और बिल्कुल एक बराबर रहे। तो ये इस तरीके से आपको दोनों साइड्स की तरफ गुलाई कर देनी है। ये देखिए हमने दोनों साइड्स की तरफ गुलाई कर दी। अब ये कपड़ा जो हमने कटिंग किया था बिल्कुल इसी को नाप में रखते हुए इसकी हमें कैसे सिलाई लगानी है, इसको हमें इस तरीके से पहले ऊपर वाले पार्ट से सिलाई लगानी है। इस तरीके से इसकी गोलाई में रखेंगे और पूरा सीधा सिलाई लगा देंगे। उसके बाद में ये नीचे जो कपड़ा लटक रहा है उसके साथ इसको हम जोड़ देंगे, जिससे कि जो हमारा कपड़ा है वो आपस में पूरा ही अटैच हो जाए एक साथ।
तो ये देखिए बैक से भी हमारा पूरा अटैच हो गया है। अब नीचे वाली साइड की तरफ आप देखेंगे ना इस तरीके से ये लटका हुआ सा दिख रहा है। तो यहाँ पर हम Elastic लगाएंगे। तो यहाँ पर जो आप Elastic यूज़ करें वो ज़्यादा चौड़ी आपको नहीं इस्तेमाल करनी। यहाँ पर करीब मैंने एक इंच या फिर पौने एक इंच की चौड़ाई वाली ये Elastic ली है। ये काफ़ी अच्छी गुड क्वालिटी की है। तो ये मैंने टोटल यहाँ पर I guess
चार मीटर ली है अपने इस साइज़ के लिए, तो इसमें से थोड़ा बहुत कट भी होगा, तो आप नाप करके इसको थोड़ा सा फिटेड रखते हुए ही आपको इसे लगाना है। तो अब देखिए इसको आपको कैसे जोड़ना होगा। नीचे से हम इसको इससे मोड़ते हुए लगाएंगे, इतना ही हमारा पार्ट मुड़ जाएगा। और आगे से भी आप देख रहे हैं इस तरीके से लटका हुआ सा दिख रहा है। तो यहाँ पर जब Elastic डल जाएगी ना तो बहुत ही अच्छा फिट आ जाएगा और बिल्कुल कंप्लीट सोफा कवर लगेगा ये। तो पहले आप Elastic जोड़ लीजिए, उसके बाद में इसको हम इस तरीके से कपड़े में रखते हुए साथ ही साथ में पूरा सिलाई लगाएंगे। और सिलाई आपको देखिए कुछ इस तरीके से लगानी है जिससे कि आपकी जो सिलाई है ना वो Elastic के ऊपर ना आए, वरना ये ऐसे गैदर्स नहीं पड़ेंगे इसमें। तो इस तरीके से अंदर की तरफ सिलाई लगाते हुए पूरा आपको ऐसे कर लेना। अगर आपको ये वाला पार्ट स्किप करना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ मिल जाएगी आपके पूरे कवर को। और अगर आप इस पार्ट को स्किप करना चाहते हैं तो एज it is भी आप रख सकते हैं, इतना भी आप इसको बना करके डाल सकते हैं। पूरा आपका सोफा कवर वैसे भी कवर हो जाएगा। पूरे गोलाई में मैंने Elastic लगा ली थी और ये लगाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा था। तो इसको आपको चढ़ाना कैसे है कवर को वो भी मैं यहाँ पर शेयर कर दे रही हूँ। ये देखें, इसको हम कुछ इस तरीके से चढ़ाएंगे और इसको फिट करना ना थोड़ा सा टफ है। देखें इसको चढ़ाने के लिए दो लोग लगेंगे। तो सबसे पहले पूरे गैदर्स को आप एक बराबर कर लीजिए, हर तरफ घुमा लीजिए। उसके बाद में इस तरीके से आपको पीछे की तरफ पलटना है। उसके बाद में आगे वाली जो हमने ये आगे वाली पैटर्न कट करके बनाया था ना, वहाँ से आपको इसे सेट करना होगा। तो नीचे से बैठते हुए मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से सेट कर लिया था और इस इसमें मेरी हेल्प करी थी मेरे भाई ने, आसिफ ने। तो इसको अच्छे से दबा करके आपको सेट करना है पूरे कपड़े को। जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा रखा हुआ था ना दो दो इंच का, उसमें से एक एक इंच आपका बचेगा, वो अंदर की साइड पर ऐसे हाथ डाल डाल के आपको इसको अच्छे से सेट करना है, जिससे कि बिल्कुल ऐसा लगे कि ये इसी का ही कवर है, मतलब इसी का ही साथ है, अलग से नहीं लगाया गया। नीचे देखें जो हमने Elastic लगाई थी उससे बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है और ऐसा लटका हुआ सा नहीं दिख रहा है। तो ये कुछ ऐसे आपका बिल्कुल ही परफेक्ट बनेगा। और मुझे तो ऐसा लग रहा था कि मेरा सोफ़ा बिल्कुल न्यू हो गया है, एकदम ही नया लग रहा था। सो I hope कि आप लोगों को भी ये अच्छा लगा होगा और जो भी बनाए ना मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में आके कि कैसा बना है। और हाँ, इसको बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, तो प्लीज़ इसके लिए लाइक करना मत भूलिएगा। Also subscribe to my channel ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए, और कुछ नया देखना हो तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं कमेंट्स में आकर। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, खुदा हाफिज़।